फिल्म इंडस्ट्री की एक एक्ट्रेस ने अपने वन टाइम Boyfriend के ऊपर कमेंट करते हुए कहा कि उससे ज़्यादा खूबसूरत तो nana patekar है। ये एक्ट्रेस और कोई नहीं बल्कि नीना गुप्ता है, जो पिछले कुछ दिनों से सुर्खियों में बनी हुई है, क्योंकि नीना गुप्ता ने अपनी biography लिखी है जिसमें उन्होंने अपनी लाइफ के कई एक्सपीरियंस शेयर किए हैं, Bollywood की काली सच्चाइयों से भी पर्दा उठाया है और अपने लाइफ का वो टाइम भी शेयर किया है जब वो विवियन रिचर्ड्स के साथ में वन नाइट के लिए गई थी और वो प्रेग्नेंट हो गई थी। कुछ समय तक नीना गुप्ता विवियन रिचर्ड्स के साथ में रिलेशनशिप में थी। इनफैक्ट इंडस्ट्री के एक इवेंट में भी विवियन रिचर्ड्स ने पार्टिसिपेट किया था, जहां पर कई इंडस्ट्री के दूसरे लोग भी मौजूद थे। आशा भोसले भी वहां पर थी। एक वीडियो अब सामने आया है जिसमें नीना गुप्ता इस इवेंट में विवियन रिचर्ड्स के साथ में जाती हैं। वो आशा भोसले के पास ही बैठती हैं, विवियन रिचर्ड्स को आशा भोसले के साथ इंट्रोड्यूस करवाती है। तब आशा भोसले नीना गुप्ता को कानों में कहती है कि ये तो nana patekar के जैसे दिखते हैं। तो इस पर नीना गुप्ता जवाब देती है कि नहीं, nana patekar ज़्यादा खूबसूरत है। इसके बाद नीना गुप्ता और आशा भोसले दोनों ही हंसने लगती हैं। बाद में विवियन रिचर्ड्स जब पूछते हैं कि वो तुमसे क्या कह रही है, तो नीना गुप्ता बताती है कि ये कह रहे हैं कि आप बॉलीवुड एक्टर nana patekar की तरह ही दिखते हैं। नीना गुप्ता और विवियन रिचर्ड्स को इस इवेंट में फिर स्टेज पर बुलाया जाता है और आशा भोसले अपनी नई कैसेट की कॉपीज इन दोनों को भेंट करती है और पिक्चर्स क्लिक करवाती है। आपको बता दें कि नीना गुप्ता को विवियन रिचर्ड्स से मसाबा हुई थी और नीना गुप्ता ने इस बारे में जिक्र करते हुए कहा कि जिससे आप प्यार करते हो, यानी कि विवियन से, उससे आप कभी भी नफरत नहीं कर सकते हो। हम अलग रहे लेकिन एक दूसरे के लिए इज्जत बना के रखी। विवियन ने मेरी इज्जत रखी और मैंने उनकी इज्जत रखी। यही कारण है कि आज मसाबा हम दोनों की इज्जत करती है। विवियन रिचर्ड्स ने कुछ समय तक नीना गुप्ता को डेट किया था। हालांकि वो मैरिड थे, उनकी अपनी फैमिली थी, फैमिली को वो कमिटेड थे, इसलिए नीना गुप्ता को और मसाबा को वो नाम और घर नहीं दे पाए।